आप सब कैसे हो मुझे उमीद है कि आप सब ठीक ठक है मैं फरीन टीचर आज हम हिंदी में पार्थीन कैसा पुरस्कार फड़ेंगे और सीखेंगे उपन पेज नमब ट्वेंदीटू इन यू हिंदी टेक्स्ट्बूक वेन रीड लेस्न रीपीट आफ्टर में और कीप यूर फिंगर अंडर दे वर्ट्स पार्थ तीन कैसा पुरस्कार अध्यापक जी गनित का सवाल समझा रहे थे गोपाल कृष्ण बड़े ध्यान से सुन रहा था छुट्टी होने वाली थी बच्चे गर जाने की जल्दी में थे इसलिए उनका ध्यान सवालों की तरफ नहीं था तभी अध्यापक जी ने कहा एक दस प्रश्ण ग्रहकारी के लिए हैं ग्रहकारी मिन्स होमवर्क मैं सोमवार को सबकी कौपियां देखूंगा सब प्रश्ण सही सही हल करके लाना हल मिन्स तु सॉल्फ गोपाल घर पहुँचा खाना खाया और ग्रहकारी करने बैट गया उसने जल्दी ही आड़ प्रश्ण हल कर लिये नववे प्रश्ण में कुछ अधिक समय लगा और दसवांतों निकला ही नहीं गोपाल ने बहुत कोशिश की फिर हार कर उसे छोड़ दिया उसने सोचा यहाँ प्रश्ण अध्यापक्जी से ही समझ लूँगा दूसरे दिन रविवार था गोपाल के चचेरी भाई मिंस कजिन उसके घर आए वे बड़ी कक्षा में पढ़ते थे गोपाल ने उनसे प्रश्ण समझाने को कहा भाई ने थुरंत उसे हल कर दिया गोपाल ने कौपी पर उतार लिया पर समझा नहीं क्यूंकि भाई के पास समझाने का समय न था सोमवार को अध्यापक्जी ने सब से पूछा कि कौन-कौन प्रश्ण करके लाया है कौपियां देखी केवल गोपाल ने ही अपना हाथ उठाया उसने सब सावाल किये थे और सब ही ठीक थे अध्यापक्जी बहुत प्रसन्न हुए प्रसन्न means Amused उन्होंने गोपाल की फीठ ठोकी फीठ ठोकना मिन्स शाबाशी देना वे बोले गोपाल के लिए सब तालियां बजाएं गोपाल यहालो अपना पुरसकार पुरसकार मिन्स अवर्ड गोपाल ने हाथ आगे नहीं बढ़ाए वहाँ बोला गुरुजी मुझे यहाँ इनाम लेने का कोई अधिखार नहीं अधिखार मिन्स राइच मैंने एक प्रश्ण सुवयम नहीं किया मेरी भाई ने किया है मैंने तो उसे केवल कौपी पर उतारा ही है ठीक से समझा भी नहीं सच कहता हूँ मैं अब भी यहाँ प्रश्ण हल नहीं कर सकता इतना कहते कहते गोपाल की आँखों में आंसु आ गए वह दृष्टी नीचे की ये खड़ा रहा अध्यापक गोपाल की बात सुनकर दंग रहे गए वे बोलें गोपाल तुम्हारी सच्चाई और इमानदारी पर मैं बहुत प्रसन्न हूँ प्रसन्न मिन्स ग्लैड हाँ मुझे तुम पर गर्व है यहाँ पुरस्कार अब भी तुमारा है अब यहाँ तुम्हारी इमानदारी के लिए है सच्चाई थता इमानदारी की भावना से भरे इस बालक गोपाल कृष्ण गोखले का जन 9 माई 1866 को महारास्टर के रत्नगिरी जिले के एक छोटे सी गाउं में हुआ था पिता कृष्ण राव गोखले थता माता सत्यभामा बाई ने बच्पन से ही गोपाल को स्वाबिमान और इमानदारी का पाट पड़ाया था स्वाबिमान मिंस सल्फ रेस्पेक्ट मा राग दिन पावरानी कहानिया सुना दी तो पिता वीर देश बक्तों की किसे बालक गोपाल सब किसे कहानिया ध्यान पूर्वक सुनते यही गोपाल भारत की आजादी के लिए लणने वाले स्वतंत्रिता सेनानी मतलब फ्रीडम फाइटर गोपाल कृष्ण गोकले थे अंग्रेश सरकार की नीतियों के खिलाफ उन्होंने आवाज उठाई नीतिया मिन्स पॉलिसिस अनेक पत्र और निश्चल के लेख लिखे 1885 में उन्होंने कॉंग्रेश की प्रतम राश्ट्रिय सबा में बार्शन दिया उनकी जोशिले और प्रबावशाली बाशनों ने जन जन का मन मोह लिया प्रबावशाली मिन्स एफेक्टियो गोकले को भारतियों की गरीबी सदा कच्छोटती रहती उन्होंने अंग्रेश अफसरों के ठाट बाट पर होने वाले खर्चों का कड़े शब्द में विरोध किया जब बाद बहुत बढ़ गई तो ब्रितीश सरकार को एक जांच आयोग बिठाना पड़ा इस आयोग के सामने गवाही देने के लिए गोकले 1896 में इंग्लेंड गए गोकले ने धिर्बिक होकर सरकारी अफसरों के खर्चों के आकड़े आयोग के सामने रखे और बताया कि बारतियों के स्वास्तिय और शिक्षा के लिए दी जाने वाली धनराशी भी अंग्रेज अधिखारी अपनी सुक्सुविदाओं पर खर्च कर रहे हैं उस समय भारत में ब्रिटीश राज था उनके विर्द कुछ कहना बड़े साहस का काम था गोपाल कृष्ण चोटे बड़े सबके साथ समानता का विवहार करते थे उनके हृद्दय में ज्ञान देने वाले गुरु के प्रती शृद्दा और सम्मान का भाव था शृद्दा मिंस रिस्पेक्ट सम्मान मिंस होनर एक बार गोकले जी के मन में बांगला बाशा मिंस बेंगॉली लैंग्विज के साहित्य को मूल रूप में पढ़ने की इच्छा उत्पन्द हुई वे अपने नाई नाई मिंस बारबर से ही बांगला बाशा सीखने लगे सीखते समय नाई को कुर्सी पर बिठाते थे और स्वायम जमीर पर बैड़े दो तीन दीन तो पत्नी देखती रही फिर बोली इतने बड़ी आदमी होकर आप नाई के पैरों में बैड़ते हैं क्या आपको बिल्गुल संकोच नहीं होता गोखले बोले सीखाने वाले का स्थान सीखने वाले से सदा उंचा होता है गुरु में श्रद्दा रखे बिना कुछ भी सीखना संभव नहीं ऐसे उच्च विचार थे गूपाल कृष्ण गोखले के गोपाल कृष्ण गोखले बहुत पुद्धी मान थे महात्मा गांधी उनकी नियाय प्रेता और जोशीली रूप से बहुत प्रभावित थे और उनहें अपना राजनायतिक गुरु मानते थे वे समय समय पर उनसे सलाबी लिया करते थे तो इस पार्ट में हम गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में जानेंगे एक दिन अध्यापक ने गनित यानी मैस का होमवक दिया और कहा कि इसे पूरा करके लाना है गोपाल ने नवे प्रश्ण तक पूरा कर लिया लेकिन उन्हीं दस्वा प्रश्ण समझ में नहीं आ रहा था उनके चचेरी भाई ने इसे पूरा कर दिया दूसरे दिन जब अध्यापक जी ने सबसे पूछा कि कौन कौन प्रश्ण करके लाया है तो सिर्फ गोपाल ने ही अपना हाथ उठाया उन्होंने सब सावाल किये थे और सबी ठीक थे अध्यापक जी यहादे कर बहुत खुश हुए और उन्होंने गोपाल को पुरसकार दिया गोपाल पुरसकार लेने के लिए अपने हाथ आगे नहीं बढ़ाए उन्होंने कहा कि मुझे यहादे नाम लेने का कोई आधिकार नहीं है मैंने एक प्रेश्चन खुद नहीं किया है मेरे भाई नहीं किया है मैंने तो सिर्फ उसे अपने कौपी पर उतारा है अध्यापक जी गोपाल के सच्चाई और इमानदारी को देखकर बोले कि किसी कहानिया सुनते थे गोपाल कृष्चन भारत की आजादी के लिए लड़ने वाले सैनिक थे उन्होंने अंग्रेजी सरकार के खिलाफ आवाज उठाई उस समय में भारत में ब्रिटीशों का राष्टा और उनके विरिद्ध कुछ कहना बड़े ही साहस का काम था इससे हमें पता चलता है कि गोपाल कृष्चन बहुत ही साहसी इंसान थे गोपाल कृष्चन गोकले छोटे बड़े सब को सम्मानिता से देखते थे वह ज्यान दिनी वाले गूरू आधर और सम्मान करते थे उनका कहना था के सिकानी वाले का स्थान सीखने वाले से सदा उंचा होता है गूरू का आधर कि ये बिना कुछ भी सीखना सम्मव नहीं है गोपाल कृष्चन गोकले बहुत ही बुद्धिमान थे महात्मा गांदी जी भी उनसे बहुत ही प्रभावित थे तो इस पार से हमें पता चलता है कि गुपाल कृष्ण गो के लिए बहुत ही इमानदार और जोशीले इंसान थे Read the lesson and learn the difficult words आपाल